कि नमस्कार आप देख रहे हैं एक सीन न्यूज और आपके साथ मैं हूं कमल नया चुनाव योग की बंदी से खत्म हो चुकी है उनीस तारीक की साम आज है बाच बज रहे हैं घड़ी की सुई टिक टिक आगे बढ़ रही है और अब क्यामत की रात होने वाली है क्योंकि अब चुनाव परिनाव आने वाले हैं जो उमीद है जटता किसे परधान मंत्री के कि कौन परधान मंत्री बन रहा है एफजिप बोल किया जाते हैं लेकिन इससे दूर हटकर आज स्टोडियो में हमारे साथ मौजूद है जियोधिसी सुमीत अहुजा जी उनका मैं सौगत करता हूं स्वागत तो अगर हम राहुल गांदी के अभी चर्चा कर रहे हैं तो सब ग्यंका गांदी जी का अगर होसकोप देखा जाएं न lekkow अ yeah का अधि अन में होसकोप देखा जाएं मित्धून लगन सेनका होसको पर व्रश्चिक राशी है मिथून Táющei मिथून लगन है उल्का और ईनकी होसकोफ में नाएंथ हाउस के अंदर बैठ हैं और शूक्र तो इस होरस्कोप में सर्वे सर्वामिन्स देने वाले हैं, कारकफ गरहे हैं और राशी की बात करें, तो इनको भी आखरी रहिया चलना है बड इनके लिए आखरी रहिया प्रामिस वाला रहेगा, बैनिफिट वाला रहेजा बिकॉस कि यह होरुस्कोप शुक्र की महादशा की वए से ज्यादा बैनिफिशल होगी है इनके आने से कांग्रेस को एक जैक एक सपोर्ट तो मिला है बिल्कुल होरुस्कोप जो कहता है मुसके साब से रिकॉड इंग ले चल रहे हैं तो वो सपोर्ट तो इनको बिल्कुल मिला है और कांग्रेस को ने अट्रक किया है पब्लिक को जद्दा तो प्रियंका गांदी को आने से कांग्रेस में जो मजबूती हुई है और फिर क्या मतलब कि ग्राग या कहता है कि 2019 के चौनाओं पर इनाम पर उसका क्या हज़र देखने को देखे हैं देखें, 2019 के चौनाओं में मुझे ऐसा लगता है कि बहुत ज्यादा प्रॉमिस नहीं कर रहा लेकिन एट्रक्शन में सीटें ज्यादा मिल सकती हैं बट मुकाम पर जहां तक पहुंशनी की बात है कि राहूल गांदी जी की जर्मपत्री और कांग्रेस की हरुसकोप यह सपोर्ट नहीं करती है सिर्फ एक प्रेंका गांदी जी के बैनेफिट पैनेट्स उनको जो दे रहे हैं सिर्फ एक हम हरुसकोप से इस चीज का एडिया नहीं लगा सकते बट यह है कि सीटें ज्यादा आरें जो जाएंगे जो सपोर्ट मिला है कांग्रेस को प्रेंका गांदी जी की हरुसकोप से वो एक मुकाम तक पहुंचा सकता है बट 100% यह नहीं कह सकते कि मुकाम मिलेगा ही मिले